अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोइन है और आज का हमारा ये ऑडियो लेक्चर कंप्यूटर बेसिक के हवाले से है। प्रोग्राम सी वन एक्सपर्ट का ये लेक्चर है। साउंड सेटिंग के सिलसिले का ये दूसरा पार्ट है। साउंड सेटिंग के पहले पार्ट में हमने देखा था प्लेबैक की सेटिंग को, प्लेबैक की डिवाइसेस को जाना था और मुकम्मल तौर से उनकी सेटिंग को सीखा था। अब वहीं से सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। इस टाइम मैं साउंड के अंदर प्लेबैक टैब के अंदर मौजूद हूँ। ठीक है, यहाँ पर मैं कंट्रोल टैब प्रेस कर रहा हूँ।
Recording property page. Select the recording device below to modify its settings. List.
ठीक है, ये रिकॉर्डिंग टैब आ गया है। पहले हमने देखा था प्लेबैक, अब ये आ गया है रिकॉर्डिंग। ठीक है, रिकॉर्डिंग में आप अपने microphone की सेटिंग कर सकते हैं, बिल्कुल सेम उसी तरीके से जिस तरीके से प्लेबैक में आप करते हैं, बिल्कुल वही तरीक़ेकार होगा। मैं आपको एक बार जस्ट दिखा देता हूँ।
External mic. Line in 2 Synaptics HD audio not plugged in 2 of 9.
ये लाइन इन है, not plug in है।
Line in 2 Synaptics stereo mix 2 Synaptics.
ये स्टेरियो मिक्स है,
Microphone Blue Snowball default device.
Microphone blue snowball.
Headset Bo M20 hands free ag audio disconnected 6 of 9.
ठीक है, ये डिस्कनेक्टेड है। जो इस टाइम डिफ़ॉल्ट हुआ हुआ है वो देखते हैं हम।
Microphone Blue Snowball default device 5 of 9.
Microphone blue snowball इस टाइम डिफ़ॉल्ट हुआ हुआ है, जो माइक लगा हुआ है इस टाइम जिससे रिकॉर्डिंग हो रही है। ठीक है, यहाँ पे चाहें तो आप अपनी डिवाइस को चेंज कर सकते हैं। कोई भी microphone जो भी जिस भी कंपनी का है आपका, आप उसको चेंज कर सकते हैं जो भी आपने डिफ़ॉल्ट बनाना है। अब जैसे ये इस टाइम डिफ़ॉल्ट बना हुआ है, इसकी भी प्रॉपर्टी होगी, इसकी भी हम चीज़ों को देखेंगे। ठीक है, और अगर आपने इसको डिफ़ॉल्ट बनाना है, वही स्टेट्स आ रही होंगी जो हमने प्लेबैक में देखी थी। अगर रेडी होगा तो उसको हम डिफ़ॉल्ट बना सकते हैं। ठीक है, तो मैं इसको दिखा देता हूँ आपको टैप टैप करके।
Configure button Alt plus C.
ये कॉन्फ़िगर बटन है, ये कंप्यूटर इसको कॉन्फ़िगर करवाता है नॉइज़ वगैरह आपकी लेके माइक से।
Properties button Alt plus P.
ठीक है, ये प्रॉपर्टी बटन है, इस पर स्पेस करेंगे।
Space microphone properties dialog. Edit selected mic tab control general tab.
ठीक है, ये जनरल टैब है। अब यहाँ से राइट एरो करता हूँ मैं,
Listen tab selected 2.
लिसन टैब। ठीक है, इसके बाद मैं दोबारा राइट एरो करता हूँ।
Levels tab select.
ठीक है, ये लेवल टैब आ गया, यहाँ पे आप वॉल्यूम चेक कर सकते हैं। ठीक है, मैं टैप कर रहा हूँ यहाँ से।
Dialog 92 microphone grouping microphone slider 92.
ठीक है, 92 स्लाइडर है, यानी कि 92% हुआ है। इसको मैं डाउन एरो अप एरो करके कम ज़्यादा कर सकता हूँ उस पर। ठीक है, टैप करते हैं।
Mute checkbox not checked Alt plus M.
ये म्यूट है, इसको मैं अगर चेक कर दूंगा तो साउंड म्यूट हो जाएगा microphone का। अब टैप करते हैं।
OK button.
ठीक है, ये ओके बटन आ रहा है, तो इसको आप स्पेस कर देंगे।
Sound dialog recording property page properties button Alt plus P.
ठीक है, आप वापस उसी पेज पे आ गए प्रॉपर्टी पे। ठीक है, तो इसी तरीके से आप इसको टैप टैप करके ओके कर देंगे।
OK button.
ठीक है, आपने सेटिंग अपनी सारी चेंज कर दी, जो भी आपको डिवाइस डिफ़ॉल्ट बनानी है आपने वो डिवाइस डिफ़ॉल्ट बना दी और उसके बाद आपने इसको टैप टैप करके ओके कर दिया। इसके मैंने सारे पेजेस इसलिए नहीं दिखाए कि सेम वही पेजेस हैं इसके सारे जो प्लेबैक में होते हैं। ठीक है, मैंने आपको जस्ट एक आइडिया देना था कि रिकॉर्डिंग टैब में आके आप अपनी microphone की सेटिंग कर सकते हैं। बाज़ औक़ात होता है कि आपका माइक कनेक्टेड होता है, उसके बावजूद वॉइस नहीं जा रही होती है। उसकी वजह यही है कि आप जो है यहाँ पे वॉल्यूम उसका या तो कम हुआ होगा, बहुत ज़्यादा ज़ीरो हुआ होगा, या फिर उसके अलावा ये भी हो सकता है कि म्यूट पे चेक लगा हुआ हो। ठीक है, तो आप इसको चेक कर सकते हैं यहाँ पे सेटिंग को। तो इस तरीके से आप अपने microphone की भी ट्रबल शूटिंग कर सकते हैं कि क्या प्रॉब्लम है। अब इसी तरीके से हम आगे जाते हैं, कंट्रोल टैप करते हैं।
Sounds page. A sound theme is a set of sounds applied to events in Windows.
ये वो हैं जो सिस्टम साउंड्स होते हैं, जिस तरीके से एरर साउंड होता है या कोई डिवाइस कनेक्ट हुई या फिर कोई आपने यूएसबी लगाई तो आपको साउंड्स मुख्तलिफ मिलते हैं, ठीक है। ये वो चीज़ है। या फिर विंडो जब स्टार्ट होती है, शट डाउन होती है, रीस्टार्ट होती है, आप सारी सेटिंग चेक कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हैं, यहाँ पे आप सारी सेटिंग चेक कर सकते हैं। मैं यहाँ पे टैप कर रहा हूँ
Program events colon preview. Windows opened. Thir-
प्रोग्राम इवेंट, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे इवेंट्स हैं, हम यहाँ से कुछ देख लेते हैं।
Calendar reminder.
Calendar reminder, Close program, इस तरह बहुत सारे यहाँ पे पूरी जो विंडो होती है उसके सारे जो एक्शंस हैं, जो विंडो के सारे इवेंट्स हैं वो यहाँ पे आपको शो हो रहे होंगे।
Close program.
तो आप इसको चेक कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे बताने लग गया तो बहुत देर हो जाएगी, लेकिन ये कि आपको आइडिया हो जाएगा किसी भी इवेंट का साउंड रख सकते हैं। जैसे अब यहाँ पे हमारा फोकस है क्लोज प्रोग्राम पे, तो आप इसका अगर साउंड रखना चाहते हैं तो आप इस पर फोकस करेंगे और टैप प्रेस करेंगे,
Play Windows startup sound checkbox not checked.
ठीक है। प्ले विंडो स्टार्टअप साउंड है, इसका चेक है, ये नॉट चेक हुआ हुआ है, यानी कि जो प्ले होगा साउंड जब विंडो स्टार्ट होगी, ठीक है। टैप करेंगे,
Sounds colon combo box left parent none right parent 1.
लेफ्ट पैरन नन, यानी कोई साउंड नहीं है इस टाइम, ठीक है। तो आप इसको यहाँ पे डाउन एरो करके बहुत सारे यहाँ पे साउंड्स मौजूद हैं, यहाँ पे उसके साथ उसकी एक्सटेंशन भी मौजूद है, ठीक है।
Alarm 01.wav.
आप उसका साउंड चेक कर सकते हैं कि आपको पसंद आ रहा है या नहीं आ रहा। आपने नेम पे रखा, नेम पे रखने के बाद आप टैप करेंगे, यहाँ पे आप टेस्ट कर सकते हैं, स्पेस प्रेस करेंगे,
Test button to add. Space.
ठीक है। इस तरीके से साउंड बज गया। तो आपको जो साउंड पसंद आ रहा है आप उस इवेंट के लिए वो साउंड सेलेक्ट कर सकते हैं और उसको आप टेस्ट भी कर सकते हैं प्ले करके। टैप करेंगे, ब्राउज बटन, आपके पास कोई इफेक्ट है उसको आप किसी इवेंट के लिए सेट करना चाहते हैं तो आप उसको यहाँ से ब्राउज़ करके पहले इस लिस्ट में लेके आएंगे, ठीक है, तब आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं।
Browse dot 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 but.
टैप करेंगे, ओके बटन, ठीक है।
OK button.
अगर मैंने यहाँ पे सारी सेटिंग्स कर ली और यहाँ पे फिर मैं ओके प्रेस कर दूंगा तो वो सारी सेटिंग्स मेरी सेव हो जाएंगी। अब यहाँ पे हम एक चीज़ और भी देख लेते हैं। अब यहाँ से मैं प्रेस करूँगा विंडो बी,
User promoted notification area tool.
ये नोटिफिकेशन एरिया में आ गया। यहाँ से डाउन एरो प्रेस करेंगे,
Headphones, Bluetooth, 80% button 3 of 15.
हेडफोन ब्लूटूथ 80%, आपके पास हो सकता है जितना भी आपका वॉल्यूम हुआ होगा स्पीकर्स का या हेडफोन्स का, वो उसके परसेंटेज बताएगा और उसकी डिवाइस का नाम लेगा। यहाँ से मैं एंटर प्रेस कर रहा हूँ इस पर,
Volume control window, volume slider 80.
volume control window volume slider 80, ठीक है। मैं यहाँ से डाउन एरो करके अप एरो करके इसको बढ़ा सकता हूँ और कम कर सकता हूँ।
79,
ये मैं डाउन एरो प्रेस कर रहा हूँ,
78, 77, 76, 75,
ठीक है, ये कम होता जा रहा है। अब मैं अप एरो प्रेस कर रहा हूँ,
7, 7, 7, 79, 80,
ये वॉल्यूम तेज़ होता जा रहा है, ठीक है।
81, 82, 83, 84, 85.
ठीक है, इस तरीके से आप इसका वॉल्यूम कम और ज़्यादा कर सकते हैं। ये जो वॉल्यूम है ये सिस्टम साउंड वॉल्यूम है।
यानी कि हर चीज़ का वॉल्यूम इतना ही आपको सुनाई देगा, ठीक है। अब यहाँ से आगे चलते हैं, टैप करते हैं,
Select playback device expand. Headphones. T7 stereo selected toggle button not pressed.
ठीक है। ये प्लेबैक की डिवाइसेस हैं, यहाँ से भी आप चेंज कर सकते हैं डाउन एरो अप एरो करके, ठीक है। इस टाइम मैं यहाँ से चेंज नहीं कर रहा क्योंकि ये स्विच कर जाता है, वरना यहाँ पे जितनी भी डिवाइसेस हैं वो शो करेगा यहाँ पे और आप इसको डिफ़ॉल्ट बना सकते हैं, ठीक है। टैप करेंगे,
Mute toggle checkbox not checked.
ठीक है, ये म्यूट था और इसके बाद जो है यहाँ से आप इसको ऑल टैप फोर कर सकते हैं, क्लोज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो आपने देखा इस तरीके से भी किया जा सकता है डिवाइस को चेंज और वॉल्यूम को, सिस्टम को क्विक अगर आपने बढ़ाना हो और आप कंट्रोल पैनल में नहीं जाना चाहते तो आप इस तरीके से भी कर सकते हैं। अब यहाँ से मैं प्रेस कर रहा हूँ window B,
User promoted. Headphones, Bluetooth, 85% button 3 of 15.
ठीक है, हेडफोन ब्लूटूथ पे मैं दोबारा आया। अब मैं यहाँ से जाना चाहता हूँ mixer में, वो भी सेटिंग देख लेते हैं हम mixer की। यहाँ पे मैं प्रेस करूँगा एप्लीकेशन की,
Context menu open sound settings E1 of 4.
open sound setting,
Open volume mixer M2 of 4.
open volume mixer, ठीक है, यहाँ पे आ गया। अब यहाँ पे मुझे एंटर करना है mixer पे,
Another volume mixer headphones, T7 stereo dialog, slider 85.
ठीक है। ये सबसे पहले आ रहा है हेडफोन का वॉल्यूम बता रहा है 85% हुआ है। मैं डाउन एरो अप एरो करके इसको कम ज़्यादा कर सकता हूँ। डाउन एरो कर रहा हूँ 84, अप एरो किया 85, 86, ठीक है।
84. 85. 86.
अब मैं यहाँ से टैप करूँगा
Mute headphones toolbar, mute headphones button 1 of 1.
Mute headphone, ठीक है। आप इसको स्पेस कर देंगे तो हेडफोन आपका जो है म्यूट हो जाएगा। टैप करते हैं यहाँ से,
Dialog system sounds toolbar system sounds button 1 of 1.
ये सिस्टम साउंड है, ठीक है, इस पर टैप करेंगे हम,
Volume for system sounds slider 86.
Slider 86, ठीक है, 86% यानी हुआ हुआ है। इसको भी डाउन एरो अप एरो करके आप पूरे सिस्टम का साउंड बढ़ा या कम कर सकते हैं, ठीक है। टैप करेंगे,
Mute for system sounds toolbar mute system sounds button 1 of
अगर आप इस पर चेक लगा देंगे तो आपके तमाम तरह के साउंड्स बंद हो जाएंगे सिस्टम के। टैप करेंगे यहाँ से,
Dialog Ops 26.0.2 64-bit Windows profile untitled.
ठीक है। ये एक और एप्लीकेशन इस टाइम खुली हुई है जिसमें मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ ऑप्स की, ठीक है। तो ये यहाँ पे बता रहा है, ठीक है, उसका वॉल्यूम बता रहा है,
Volume for Ops 26.0.2 64-bit Win.
ठीक है। इसका यहाँ पे वॉल्यूम है, यहाँ से भी हम डाउन एरो अप एरो करके कम ज़्यादा कर सकते हैं।
Mute for Ops 26.0.2.
इसका भी म्यूट है, यानी कि जो एप्लीकेशन जिससे रिकॉर्डिंग हो रही है उसका भी ये म्यूट बटन आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। टैप करेंगे,
Dialog NVDA application toolbar NVDA application button 1 of 1.
ये NVDA application यानी NVDA सिस्टम चल रहा है तो NVDA का शो कर रहा है, ठीक है।
Volume for NVDA application slider 86.
ठीक है, NVDA का वॉल्यूम सिस्टम हुआ है 86%। आप इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप जॉज ओपन किए हुए हैं तो आप इसको यहाँ पे आपके NVDA के बजाय फिर जॉज आ रहा होगा, उसका वॉल्यूम भी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। बाकी का जो सिस्टम का वॉल्यूम है वो ज़्यादा रख सकते हैं और जॉज का वॉल्यूम आप अपने हिसाब से रख सकते हैं या NVDA का वॉल्यूम आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। टैप करेंगे यहाँ से,
Mute for NVDA application toolbar.
ठीक है, ये म्यूट है, आपके पास जॉज का म्यूट आ सकता है अगर आप जॉज यूज़ कर रहे हैं, वरना आपके पास यहाँ पे NVDA का म्यूट आएगा। इस पर मैं अगर चेक कर दूंगा तो ये म्यूट हो जाएगा, NVDA या जॉज। टैप करूँगा,
Dialog 1. Ops Winamp toolbar 1.
ठीक है, ये विनम की विंडो खुली हुई है तो उसका वॉल्यूम बता रहा है। टैप करेंगे,
Volume for 1. Ops Winamp slider 80.
ठीक है, इसका भी स्लाइडर है, आप डाउन एरो करके या अप एरो करके वॉल्यूम चेंज ज़्यादा कर सकते हैं। ठीक है, टैप करेंगे,
Mute for 1. Ops Winamp.
ठीक है, इसका भी म्यूट है, इस पर चेक कर देंगे तो म्यूट हो जाएगा विनम। ठीक है, इस तरीके से यही विंडो इस टाइम मेरे पास ओपन थी तो उन सब के वॉल्यूम्स आ रहे थे। आपके पास बहुत सारी एप्लीकेशंस भी खुली हो सकती हैं जिसमें साउंड चल रहा हो, तो वो सारे के सारे एप्लीकेशन के वॉल्यूम यहाँ पे आ रहे होते हैं, उसको mixer बोलते हैं। आप अपने हिसाब से जो है किसी भी चीज़ का वॉल्यूम कम कर सकते हैं या ज़्यादा कर सकते हैं। हमने ये भी देख लिया। तो इस तरीके से आपने देखा कि किस तरीके से आपको प्लेबैक बनाना आ गया, आपको साउंड की डिवाइसेस को ट्रबल शूट करना आ गया, कि आपको इस टाइम ये सारी सेटिंग जो मैंने आपको बताई हैं इसकी वजह से आप तमाम ऑडियो के प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपके microphone में प्रॉब्लम है, स्पीकर में कोई प्रॉब्लम है, डिफ़ॉल्ट डिवाइस नहीं हो रही, जो आप चाहते हैं वो डिवाइस डिफ़ॉल्ट नहीं हो रही, वॉल्यूम कम आ रहा है, बैलेंस कम है, ठीक है, ये सारी चीज़ें म्यूट हुआ हुआ है, बिल्कुल ही साउंड नहीं आ रहा है सिस्टम में, तो यहाँ पे आके आप सारी सेटिंग कर सकते हैं और फिर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। फिर इसके बाद आप यहाँ पे जब आप सारी सेटिंग कर लेंगे और उसके बावजूद अगर प्रॉब्लम होगी तो फिर आपको समझ जाना चाहिए कि आपका फिर हार्डवेयर का इशू है, या तो फिर ये कि आपका साउंड का ड्राइवर नहीं इंस्टॉल हुआ हुआ, ये भी हो सकता है, या फिर ये भी हो सकता है कि जो microphone आप यूज़ कर रहे हैं उसका अगर कोई प्रॉब्लम चल रहा है वो फिर ख़राब है, ठीक है। और ये भी हो सकता है कि जो आप हैंड फ्री या स्पीकर या हेडफोन यूज़ कर रहे हैं अगर उसका प्रॉब्लम चल रहा है तो वो ख़राब है। यानी आपने तो सेटिंग कर दी, सबको डिफ़ॉल्ट भी कर दिया, वॉल्यूम भी कर दिया, म्यूट से भी हटा दिया, तो फिर आपके पास श्योरिटी आ जाएगी कि आपका फिर हार्डवेयर का तो इशू हो सकता है लेकिन सेटिंग का कोई इशू नहीं हो सकता, ठीक है। तो अब आपको जब आपने ये सारी सेटिंग सीख ली हैं, प्लेबैक की, रिकॉर्डिंग की और थीम्स लगाना यानी चाइम्स लगाना या फिर साउंड मुख्तलिफ इवेंट्स पे लगाना, तो अब आप कम्प्लीटली आप अपने साउंड को मैनेज कर सकते हैं, ठीक है। अब आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आपने ये दोनों लेक्चर सुने तो अब आप ट्रबल शूट भी कर सकते हैं और आपको पता होगा कि आपकी किस डिवाइस का क्या वॉल्यूम है और वो किस स्टेट में है। अगर कोई भी प्रॉब्लम होगी कंप्यूटर में साउंड से रिलेटेड तो वो आप किसी का भी हल कर सकते हैं, किसी के प्रॉब्लम भी सॉल्व कर सकते हैं और उसका ट्रबल शूट भी कर सकते हैं और ख़ुद भी चेक कर सकते हैं और ख़ुद के भी प्रॉब्लम्स को आप कम अज़ कम अब से ये होगा कि आपको साउंड की कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर आपसे कोई कहेगा भी कि अपनी सेटिंग चेक करो तो आप श्योर होगे कि भाई मेरी सेटिंग बिल्कुल ठीक है, मैं डबल चेक कर चुका हूँ, हर चीज़ बिल्कुल परफेक्ट है। तो इस लेक्चर को यहाँ पे ख़त्म करते हैं, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।